वैपार और खेल दो पहलू हैं एक वैक्ति किसी एक शेत्र में उचाईयों तक पहुसता है लेकिन हिमन गांधी ने पहले वैपारियों के लिए आवाज बुलंद की वहीं कई आंदुलनों की अगुवाई की और न्यायत दिलाने का भर सक प्रयास किया अव्वे विधर्व क्रिकेट एसोसियेशन के सचिव पत पर भी हैं और युवा क्रिकेटरों के लिए भरपूर मौका उपलब्द कराने की पहल कर रहे हैं नए क्रिकेटरों के सपनों को साकार करने का ध्याय निशित कर क्रिकेटर पट्टू की भविश्य के लिए एहम भूम का निभाने की गवाही VCA सचेव हेमंद गांधी ने दी तीस वर्षों से वैपारिक संगठन से जुड़े रहने के बाद अब उनका लक्ष क्रिकेटरों को राश्ट्री इस्तरपा पहचान दिलाने की है विधर्व क्रिकेट एस्सेशन के सचेवपत की बागदोर समालने के ब देश के क्रिकेट संगठनों में VCA अगरिम पंक्ती में आता है गांधी कहते हैं कि इस वर्ष विधर्व के पांच क्रिकेटरों का चैन IPL में हुआ है अगले वर्ष इसकी संग्या दो गुना करना हमारा मुख्य लक्ष है यही कारण है VCA टीमों को और सशक्त बनाने के लि का मानस भी तैयार किया गया है वे कहते हैं कि पूर्व ICC और BCCI अध्यक्ष शशांग मनोहर ने उन पर भरोसा जताया और तीन वर्षों तक सयूंगत सचिप बनाए रखा कारी को देखती हुए अधवेत मनोहर डीम में सचिप बत की जिम्मेदारी सौपी गई उनके सयूं रूख से क्रिकेट को एक नया आयाम देने का प्रतने किया चाहेगा साथी गांधी ने कहा कि आने वाले दिनों में जोईन्ट एक्षें कमीटी संस्था का सदश्य बन कर सामाजिक रूप से वैपारज शेत्र में आने वाले समस्याओं पन्यंत्रन कर संस्था पक प्रहलात अगरवाल के विचार को फैलाने का प्रतने करने वाले होने की जानकारी वी से सचिव हेमन गांधी ने दी वाडी से इन बी से न्यूस के लिए सौरप पाटिल की रिपोर्ट